ऋषभ पंत के अर्धशतक से ज्यादा Mahi के छक्के और चौके के चर्चे हैं। मैच भले ही दिल्ली ने जीता, लेकिन दिल तो Mahi ने जीते हैं। जी हाँ दोस्तों, महानतम सर्वश्रेष्ठ Dhoni, वे Dhoni जिसे 20 साल पहले आप सबने लंबे बालों में छक्के चौके मारते हुए देखा था और आप खुशी से चिल्लाते हुए कहते थे, अरे जल्दी आओ आओ देखो Mahi मार रहा है। Mahi सालों बाद फिर बल्लेबाजी करने आए। पहली बार ऐसा हुआ था उनके कैरियर में कि तीन-तीन पारी तक उनकी बल्लेबाजी नहीं आई थी, लेकिन इस बार जो महेंद्र सिंह Dhoni लौटे, क्या खूब लौटे। पहले 5 बॉल में जो 16 रन पड़े थे और वे छक्का मारा तो ये एहसास हो गया कि इस Mahi में अभी बहुत दम बाकी है। हम सब फिर से उसी समय में चले गए थे, क्योंकि Dhoni जब अपने बालों को बढ़ा रहे थे तब सबने कहा कि भाई लुक तो वही हो गया है, बस बल्ला एक बार फिर वैसे ही चल जाए, जहन्नुम में जाए मैच, भाड़ में जाए दुनियादारी, हम तो बस Mahi को देखकर खुश हो लेंगे। 16 बॉल, 37 रन, 4 चौके और 3 छक्के। और ये उस जादूगर की कहानी है जो बीते साल 1-2 बॉल खेलकर लौट जाया करते थे। उस Mahi की कहानी है जो बल्लेबाजी ऐसे कर रहे हैं कि मानो वर्ल्ड कप में वो भी ऑडिशन दे रहे हैं। ये बता रहे हो कि हमको तुम देख लो, मेरे जैसा और कोई नहीं है। महेंद्र सिंह Dhoni ने आज जब लगभग हारे हुए मैच से बल्ला थामा तो पहली बॉल पर चौका जड़ दिया, दूसरी बॉल पर सिंगल, फिर आए फिर चौका जरा, फिर सिंगल लिया, उसके बाद एक शानदार छक्का मारा। फिर कुछ बॉल ऐसे गए जो बल्ले पर तो एकदम गोली की रफ्तार से निकले, लेकिन फील्डर ने पकड़ ली। लेकिन फिर आया वे आखिरी ओवर, वे गेंदबाज साउथ अफ्रीकन जो 150 की रफ्तार से गेंदबाजी करता है, Dhoni ने मार मार के धो दिया। वे चौके, उसके बाद वे सिंगल हैंड छक्का। वैसे इस मैच में ऋषभ पंत ने भी सिंगल हैंड छक्का मारा था और चर्चाएं भी बड़ी हुई थी, लेकिन बाप तो बाप होता है जनाब। जब वे छक्का सिंगल हैंड वाला लगा, उसके बाद जो तालियां और सीटी का माहौल था उसकी तो बात ही अलग था। और उसके बाद फिर जडेजा ने भी कहा, हमको बैटिंग नहीं करना सर, हम किनारे खड़े होकर इसका आनंद लेना चाहते हैं, क्योंकि ये वो दुर्लभ दृश्य है जिसे हम सालों बाद भी लोगों से बताएंगे कि 42 साल की उम्र में Dhoni ने ऐसे छक्के मार रहे थे। Dhoni ने छक्का मारा, फिर डॉट किया, फिर चौका मारा, फिर एक डॉट किया और आखिर बॉल पर जब मैच समाप्त हो रहा था तो फिर एक छक्का मारा। ये ऐसा मैच था जिसमें जो गेंदबाज छक्का खा रहा था वे भी मुस्कुरा रहा था। विकेट कीपर ऋषभ पंत वे भी गदगद हो रहे थे, जडेजा भी मुस्कुरा रहे थे और देश दुनिया के हर जगह, चाहे दिल्ली के समर्थक थे या सीएसके के फैन थे, उन सब की तो खुशी की ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि लंबे बालों वाले धोनी को छक्के मारते देखना और उसी अंदाज में देखना, 20 साल के बाद देखना, ये काफी मनोरम दृश्य था। 42 साल की उम्र में 231 के स्ट्राइक रेट से मारना, आप इसे फिनिशर की दुनिया में गॉड नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। हमने पिछले मैच में भी देखा कि जब वे 2.27 मीटर की कैच पकड़े थे तब भी दुनिया पागल हो गई थी, पूरी दुनिया दीवानी हो गई थी कि धोनी यार 20 साल बाद भी माही इतना बेहतरीन कैच पकड़ सकते हैं। लेकिन इस बार की धोनी की बल्लेबाजी हमें हर बार याद आएगी। सीएसके ये मैच भले ही हार गया हो, लेकिन ये पूरा मैच एक तरफ और वे आखिर के 15 मिनट एक तरफ, क्योंकि धोनी जब आए तो धोनी धोनी के गुण सातवें आसमान पर था और ये किसी भी खिलाड़ी के आने से कई गुना ज्यादा साउंड था। इस बार सारे रिकॉर्ड टूट गए, दुनिया में हर इंसान के जुबा पे यही था। वैसे आईपीएल की यही तो खूबसूरती है, क्योंकि आईपीएल में ही आपको देखने को मिल सकता है। वे जो सिंगल हैंड छक्का था, वे जो क्लासिक कवर ड्राइव थी, वे जो धोनी का स्टाइल थी, वे आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, कहीं भी नहीं। और आपको बता दूं कि धोनी ने इस मैच में रिकॉर्ड भी बनाया। धोनी पहले साउथ एशियन प्लेयर बने जिन्होंने 7000 रन टी ट्वेंटी क्रिकेट में पूरे किए। धोनी फिनिशर की दुनिया में अद्वितीय हैं, वो आईपीएल को चलाते हैं। धोनी जब आए तब पहली 3 बॉल पर ही 2 चौका मार दिया था। आपको बता दूं कि ये वही मैदान है, इसी मैदान पर धोनी ने अपना पहला शतक लगाया था। इसी मैदान पर उन्होंने पहली बार पाकिस्तान के सामने जब शतक मारा था लंबे बालों में, तब दुनिया ने जाना था कि कोई आया है महान शानदार धोनी, कोई ऐसा इंसान जो कमाल कर सकता है। और 2005 के बाद जब हम और आप 2024 में बैठे हैं तब भी वही चल रहा है। नौके के आखिरी ओवर है, कमाल का मैच, पहली बॉल चौका, दूसरी बॉल सिंगल, तीसरी बॉल चौका, चौथी बॉल सिंगल, फिर चौका, उसके बाद कुछ डॉट, फिर सिंगल, चौका, छक्का, डॉट। कमाल के धोनी है यार। 16 बॉल, 37 रन, 4 चौके, 3 छक्के। दिल्ली कैपिटल ने कहने को तो हरा दिया है सीएसके को, लेकिन ये मैच धोनी के नाम रहा। इस मैच को हम और आप लंबे अरसे तक याद रखेंगे, क्योंकि जो धोनी ने यहाँ किया है उसके बाद प्रशंसकों को कुछ और नहीं चाहिए।
इसी मोमेंट को जीने के लिए तो हम और आप इस मैच को देख रहे थे और ये मोमेंट जो है हमारी आपकी स्मृतियों में सालों साल रहने वाले हैं। बड़े समय बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि धोनी को तीन मैचों में बैटिंग नहीं मिली थी और धोनी इंडिया में जज्बात है, इमोशंस है। ये जो स्टेटमेंट है कि धोनी धो रहा है, ये एक इमोशन है और इस इमोशन को वे समझते हैं जो इंडिया क्रिकेट को फॉलो करते हैं। ऋषभ पंत का सिंगल हैंड छक्का और महेंद्र सिंह धोनी का 42 साल की उम्र में सिंगल हैंड छक्का कमाल की थी। धोनी के प्रशंसक हर उम्र हर वर्ग में तमाम लोग आज सब धोनी धोनी के पोस्टर लेकर पहुंचे थे और धोनी ने किसी को निराश नहीं किया। जिस तरह वे फिनिशर है, हम कह सकते हैं कि वे एवरग्रीन फिनिशर है, दुनिया के सबसे शानदार फिनिशर है। और इस आईपीएल में जब उन्होंने पहला छक्का मारा या जो उनके एंट्री पर जिस तरह से तालियां बजी, यकीनन ये हम और आप कह सकते हैं कि धोनी अभी कई सालों तक खेल सकते हैं। धोनी चाहे तो वर्ल्ड कप का भी हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि 42 साल की उम्र में धोनी ने जिस अंदाज में खेला है, फिर से सबके दिल दिमाग और जुबा पे छा गए हैं। आज शब्द कम पड़ जा रहे हैं। अद्भुत अविश्वसनीय वो लम्हा हमें आपको देखने और जीने का मौका मिला। उन लम्हों के बारे में आपका क्या राय है? कहीं आपने उस पल को मिस तो नहीं कर दिया? अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं। जय महाकाल।